दिल्ली में शराब नीति को लेकर हो रही राजनीति खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। अब BJP ने एक और Sting Operation जारी किया है और Aam Aadmi Party पर शराब घोटाले का आरोप लगाया है। BJP के इस आरोप पर Aam Aadmi Party भड़क उठी है। डिप्टी सीएम Manish Sisodia ने विरोधी पार्टी को शराब घोटाले को लेकर जमकर खरी खोटी सुनाई है। राजधानी दिल्ली की सियासत में शराब घोटाले की गूंज सुनाई दे रही है। BJP ने इसे हथियार बनाकर आप सरकार को घेरना शुरू कर दिया है, जिसे लेकर राजनीतिक पारा चढ़ता जा रहा है। लेकिन सत्तारूढ़ पार्टी भी जमकर पलटवार कर रही है। आपने तो पीएम मोदी को ही कटघरे में खड़ा कर दिया। दरअसल आज BJP ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान BJP प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी ने कहा कि किस किस से पैसा लिया गया है, किस प्रकार से घोटाले हुए, ये सभी चीजें उजागर हो जाएंगी। उन्होंने Aam Aadmi Party की सरकार पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि दिल्ली की आबकारी नीति को घोटाले के लिए ही तैयार किया गया था। पूरी की पूरी पॉलिसी घोटाले के लिए ही तैयार की गई। Aam Aadmi Party का जो घोटाले का स्टिंग सामने आया है, उसमें घोटाले के आरोपी नंबर नौ अमित अरोड़ा ने पूरी पोल खोल दी है। इन आरोपों के साथ ही BJP ने आप सरकार से इस्तीफा मांगा है, लेकिन सत्तारूढ़ पार्टी भी झुकने वाली नहीं है। Aam Aadmi Party ने भी BJP के आरोपों पर जमकर पलटवार किया। डिप्टी सीएम Manish Sisodia ने कहा कि ये जो कथित स्टिंग है उसे BJP अभी CBI को दे। चार दिन के अंदर इसकी जांच करके CBI मुझे गिरफ्तार कर ले। CBI इसकी गहनता और तेजी से जांच करे। अगर ये स्टिंग सच्चा है तो चार दिन के अंदर, आज गुरुवार है, सोमवार तक मुझे गिरफ्तार कर ले, नहीं तो आप मान लेना ये BJP और पीएम मोदी के दफ्तर से रची गई एक साजिश है। अब Aam Aadmi Party के इस जवाब से साफ है कि वो BJP से डरने वाली नहीं है, यानी कि इस मामले में सियासत जारी रहने वाली है। dblive की रिपोर्ट।